हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar official YouTube channel Govt Jobs for you में आज का वीडियो नॉन टीचिंग वैकेंसी से संबंधित है और इस वीडियो में librarian, assistant librarian, registrar, senior executive engineer, senior medical officer, junior medical officer सहित विभिन्न पद हैं। एक अच्छी वैकेंसी है, ज़्यादा पद तो नहीं है, एक एक पद हैं, किसी में दो हैं तो किसी में तीन हैं, बट अच्छी वैकेंसी है। यदि आप इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। और सबसे बड़ी बात है कि यह जो वैकेंसी है सरकारी नौकरी के लिए है और यदि कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर होगा तो मैं नीचे बता दूंगा आपको, लेकिन यहाँ तक जो नोटिफिकेशन जहाँ तक मैं पढ़ा हूँ सरकारी नौकरी के लिए ही आवेदन आमंत्रित है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस चैनल पर डेली सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी, कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे, डेपुटेशन बेसिस पे वीडियो अपलोड की जाती है और सबसे पहले अपलोड की जाती है। तो आपको ऐसा लगता है कि आपको ऐसा वीडियो का नोटिफिकेशन चाहिए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखें, जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही उसकी जानकारी आपके मोबाइल स्क्रीन पर मिल जाएगी। साथ में आपको ऐसा लगता है कि इस चैनल पर वीडियो पहले बनती है तो वीडियो को ज़्यादा भी शेयर करें, जिससे कि सभी प्रोफेशनल अप्लाई कर सकें। हम बात करें विभिन्न पद के बारे में तो यहाँ पर दिया है सीरियल नंबर, यहाँ पे number of post, sorry name of post और पे लेवल, जिसके अनुसार आपको सैलरी मिलेगी और कितना सैलरी मिलेगी, यह डिटेल जानकारी है। यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज दी गई है और यहाँ पे दिया है एडवर्टाइजमेंट नंबर। जो आप एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन फिल करेंगे तो यह एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको वहाँ पे फिल करना पड़ेगा, यानी लिखना पड़ेगा, उसके बाद ही आगे की प्रोसेस होगी। अलग अलग पद के लिए अलग अलग एडवर्टाइजमेंट नंबर हैं और सारे एडवर्टाइजमेंट नंबर पोस्ट वाइज आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के उपरांत आपको एप्लीकेशन फॉर्म सेंड भी करना है। तो इसलिए अब एप्लीकेशन फॉर्म कब से फिल करना शुरू होगा इसके बारे में डिटेल जानकारी मैं अब नीचे बताऊंगा। ये नहीं कि आज मैं वीडियो बनाया तो आज ही एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू होगा, कब से शुरू हो रहा है वो नीचे मैं बताऊँगा। तो सीरियल नंबर 1 में जो है रजिस्ट्रार पद के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। सैलरी है 1,44,200 से लेकर 2,18,200 रुपये, जनरल कैटेगरी में पद है। Librarian के लिए भी सैलरी सेम है और जनरल कैटेगरी में एक पद है। Principal student activities and sport officer के लिए भी सिंगल पद है, सैलरी भी सेम है। सीनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए एक पद है जनरल कैटेगरी में, सैलरी है 78,800 से लेकर 2,09,200 रुपये per month. Senior medical officer के लिए भी जनरल कैटेगरी में एक पद है और सैलरी है 78,800 से लेकर 2,09,200 रुपये पर मंथ। असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए जो हैं तीन पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं। एक पद है जनरल कैटेगरी में, एक एससी में और एक ओबीसी में। सैलरी है 56,100 से लेकर 1,77,500 रुपये पर मंथ सैलरी है।
असिस्टेंट Librarian के लिए जो है एक पद है जनरल कैटेगरी में और सैलरी है 56,100 से लेकर 2,15,900 रुपये पर मंथ। एक बार सैलरी रिपीट कर देता हूँ, 56,100 से लेकर 2,15,900 रुपये पर मंथ सैलरी है असिस्टेंट Librarian का। स्टूडेंट एक्टिविटीज स्पोर्ट ऑफिसर के लिए एक और पद है जनरल कैटेगरी में और सैलरी है 56,100 से लेकर 1,77,500 रुपये। साइंटिफिक ऑफिसर के लिए दो पद हैं, सैलरी है 56,100 से लेकर 1,77,500 रुपये। टेक्निकल ऑफिसर के लिए जनरल कैटेगरी में एक पद है और सैलरी जो है 56,100 से लेकर 1,77,500 रुपये। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इलेक्ट्रिकल में एक पद है, सैलरी सेम है जो मैं बताते आ रहा हूँ। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल में भी एक पद है और सैलरी सेम है जो अभी कुछ टाइम पहले बताया था। मेडिकल ऑफिसर के लिए जो है ओबीसी कैटेगरी में एक पद है और सैलरी है 56,100 से लेकर 1,77,500 रुपये। यह रही पदों से रिलेटेड डिटेल जानकारी। अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन। तो क्वालिफिकेशन के लिए कहाँ पे डिटेल जानकारी मिलेगी? एनेक्जर 1 में, जो नीचे चल के बताएंगे। कुछ पद के लिए एनेक्जर 1 में डिटेल जानकारी दिया गया है और कुछ पद के लिए एनेक्जर बी में डिटेल जानकारी दी गई है। अब एप्लीकेशन फॉर्म रिसिप्ट होने की जो अंतिम तिथि है, एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन यानी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की जो अंतिम तिथि है 23/10/2024 तक है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना कब से शुरू होगा? तो 24 सितंबर 2024 से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू होगा। यानी अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू नहीं हुआ है। अभी तो आज 21 है और 24 सितंबर 2024 से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू होगा। इसलिए अभी से आप एडवर्टाइजमेंट पढ़कर, वीडियो देखकर, पूरी नोटिफिकेशन को रीड करके प्रिपेयर हो जाइए, जिससे कि जैसे ही ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू हो आप इजीली तरीके से अप्लाई कर सकें। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के उपरांत आपको सभी जितने भी डॉक्यूमेंट हैं आपके पास, एक्सपीरियंस, क्वालिफिकेशन, अदर जो एक्टिविटीज़, जनरल आर्टिकल जो भी हैं, सभी की फोटोकॉपी को सेल्फ अटेस्टेड करके 4/11/2024 शाम को 5 बजे तक पहुंचना चाहिए। इसमें जो एड्रेस दी गई है इस एड्रेस का, ये जीमेल के थ्रू सेंड नहीं करना है, क्योंकि हमारे पास आज ही कमेंट आया था कि सर जीमेल के थ्रू सेंड कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। जहाँ पे रिसिप्ट रहता है वहाँ पे आपको बाई स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के द्वारा आपको सेंड करना रहता है। एप्लीकेशन शुल्क की बात करें तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी में 1000 रुपये एप्लीकेशन शुल्क हैं। SC, ST, PWD और EWS female candidate के लिए जो है 500 रुपये एप्लीकेशन शुल्क है, जो आपको ऑनलाइन यानी debit card, credit card, net banking के द्वारा आप पे कर सकते हैं। किस पद के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पद का नाम एनवलप पे जरूर मेंशन करना है, इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है। इसके बाद इम्पोर्टेंट नोट दिया है, जिसमें हम बात करें तो सबसे पहले लिखा है कि पदों की संख्या इंक्रीज या डिक्रीज किया जा सकता है, इसके लिए कोई नोटिफिकेशन आपको नहीं दी जाएगी। दूसरी बात सेकेंड पॉइंट नंबर 2 में है कि इस संस्था का राइट्स है कि एडवर्टाइजमेंट में मॉडिफिकेशन कर सके या डिफर कर सके या कैंसिल कर सके एडवर्टाइजमेंट को, इसके लिए आप कुछ एक्शन नहीं ले पाएंगे। चौथी में जो है, जो डेट ऑफ बर्थ है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए, वह एप्लीकेशन फॉर्म में एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ जो है करेक्ट आपको फिल करना है, अदरवाइज आप एक बार फिल करने के बाद आप चेंज करने का रिक्वेस्ट नहीं कर पाएंगे। इस बात को विशेष ध्यान रखना है। चौथा पॉइंट जो है, हमारे पास कई दिनों से कमेंट आ रहा था कि सर आप थोड़ी जानकारी बताया कीजिए, इस तरह से हम पॉइंट टू पॉइंट बताएं तो काफ़ी टाइम लगेगा। तो चौथा जो पॉइंट है कि यह जो आवेदन आमंत्रित किया गया है NIT में एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए, जो भी आपके पास qualification, educational qualification, experience, other जो भी डिटेल जानकारी है ये आपको, और एज लिमिट या सब डिटेल जानकारी आपको चेक कर लेना है, उसके बाद ही एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। और जो एज से रिलेटेड जो छूट है, इंस्ट्रक्शंस हैं, उसके नियम के बारे में डिटेल जानकारी दिया है, कोई नियम अप्लीकेबल है। अब यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन कैंडिडेट के लिए दिया गया है, तो इसको भी पढ़ूंगा तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, 20 मिनट का लगभग हो जाएगा, तो इसलिए इंस्ट्रक्शन को तो आप पढ़ लें तो आपके लिए बेटर रहेगा, क्योंकि अभी क्वालिफिकेशन बताना बाकी है यानी शेष है। और नीचे आते हैं एनेक्सर 1 में जो रजिस्ट्रार पद हैं, इस पद के लिए ग्रुप ए में आवेदन आमंत्रित हैं। सैलरी तो मैं बता ही दिया हूँ। ग्रेड पे जो है 10,000 रुपये ग्रेड पे के हिसाब से यह पद है। इसके लिए सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जो है एज लिमिट जो है 56 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके बाद जो है प्रोबेशन पीरियड नहीं रखा गया है। मोड ऑफ रिक्रूटमेंट में यह जो पद है डेपुटेशन बेसिस पे शॉर्ट टर्म के लिए 5 साल के डेपुटेशन बेसिस पे आवेदन आमंत्रित है। जबकि पहले मैं आपको बताया था कि यह वैकेंसी सरकारी नौकरी के लिए है, लेकिन यहाँ पे जैसे ही हम नीचे आए हैं तो यहाँ पे डेपुटेशन बेसिस पे दिया हुआ है। तो यह पद है डेपुटेशन बेसिस पे, वो भी 5 साल का डेपुटेशन बेसिस पे। क्वालिफिकेशन में मास्टर डिग्री 55% अंक के साथ UGC 7 point scale grade B होना चाहिए। एक्सपीरियंस में 15 साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है इस पद से रिलेटेड। अगला जो पद की बात करें Librarian के लिए, तो Librarian के लिए भी ग्रेड पे है 10,000 रुपये पर मंथ ग्रेड पे होता है। जो आप सरकारी नौकरी करते हैं तो आपको पता भी होगा। और एज लिमिट है 56 साल। क्वालिफिकेशन की बात करें तो master of library information science या डॉक्यूमेंटेशन साइंस में फर्स्ट डिवीजन होनी चाहिए। CGPA 6.5 का रेशियो होना चाहिए, 0.10 में 6.5 का रेशियो होना चाहिए। इसके अलावा UGC 7 point scale और ग्रेड बी है जो UGC regulation applicable है। इस पद के लिए जो है 10 साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है डिप्टी Librarian लेवल का। ग्रेड पे जो है, ग्रेड पे भी दिया है 8,700 लेवल का होनी चाहिए। तो इस तरह से एक्सपीरियंस मांगा हुआ है।
यह जो वैकेंसी है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए है, बट पद जो है डेपुटेशन बेसिस पे भरा जाएगा और लॉन्ग टर्म 5 साल का डेपुटेशन बेसिस पे यह पद भरा जाएगा। और जो एज लिमिट है 56 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। प्रिंसिपल SAS officer के लिए जो है सैलरी तो बता ही दिया हूँ, एज लिमिट है 56 साल। क्वालिफिकेशन में master degree first division physical education में होना चाहिए। और इसके साथ में जो है UGC 7 point scale है, तो जैसे मैं आपको ऊपर बताया हूँ वही सब है। 15 साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है और यह भी पद है डेपुटेशन बेसिस पे। इस तरह से जो है सीनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए ग्रुप ए में आवेदन आमंत्रित हैं। एज लिमिट है 50 साल। क्वालिफिकेशन में भी बीटेक सिविल इंजीनियरिंग में होनी चाहिए। इसके अलावा CGPA यानी फर्स्ट डिवीजन, लगभग फर्स्ट डिवीजन के अकॉर्डिंग ही मांगा हुआ है। UGC 7 point scale है, गुड एकेडमिक रिकॉर्ड है, 5 ईयर का एक्सपीरियंस ग्रेड पे 5400 लेवल का होना चाहिए इस पद से रिलेटेड। 1 साल का प्रोबेशन पीरियड रखा जाएगा इस पद से रिलेटेड, क्योंकि यह पद है 50% डायरेक्ट रिक्रूटमेंट और फिल किया जाएगा डेपुटेशन बेसिस पे, शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। तो इस तरह से यह पद फिल किया जाएगा। इसके बाद सीनियर मेडिकल ऑफिसर के लिए जो है ग्रुप बी का पद है, सैलरी तो आपको बता ही दिया हूँ, एज लिमिट है 50 साल। क्वालिफिकेशन में MBBS मांगा हुआ है और जो भी क्वालिफिकेशन है मेडिकल काउंसिल एक्ट 1956 के अनुसार रजिस्टर होनी चाहिए। इसके अलावा 5 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है और मेडिकल ऑफिसर लेवल का यदि आपके पास 3 ईयर का एक्सपीरियंस है 5300 ग्रेड पे का, तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। प्रोबेशन पीरियड में 1 साल का प्रोबेशन पीरियड रखा गया है इस पद से रिलेटेड। अगला जो पद है असिस्टेंट रजिस्ट्रार का, तो इस पद के लिए जो है एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट 35 साल है और क्वालिफिकेशन में मास्टर डिग्री किसी भी सब्जेक्ट में होना चाहिए। इसके साथ में CGPA दिया हुआ है 55% अंक होने चाहिए और इक्विवेलेंट CGPA है, UGC 7 point scale, good academic record है। ये क्वालिफिकेशन नहीं है। तो यदि आप एम्प्लॉयर हैं सुपरिटेंडेंट प्राइवेट सेक्रेटरी लेवल का और ग्रेड पे 5400 लेवल का, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट Librarian पद के लिए जो है सैलरी की बात करें तो सैलरी तो आपको पहले ही बता दिया था। पद है ग्रुप ए का और एज लिमिट 35 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्वालिफिकेशन में master of library information science में फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए और CGPA में 10 में से 6.5 होना चाहिए। इसके अलावा गुड एकेडमिक रिकॉर्ड्स हैं और नेट सेट या स्लेट में से या PhD में से कोई एक होना चाहिए। इसमें PhD का जिक्र तो नहीं है, नेट सेट क्वालिफाई है, मतलब उनमें से कोई क्वालिफाई है तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं।
यह भी पद हैं जो 75% पद डायरेक्ट रिक्रूटमेंट और फिलिंग ऑन डेपुटेशन पे बेसिस पे 25% पद प्रमोशन बेसिस पे भरा जाएगा। इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है। स्पोर्ट एक्टिविटीज़ यानी स्पोर्ट ऑफिसर का जो पद है, student activities and sport officer का जो पद है, इस पद से रिलेटेड क्वालिफिकेशन की बात करें तो एज लिमिट है 35 साल। क्वालिफिकेशन में मास्टर डिग्री फिजिकल एजुकेशन मांगा हुआ है फर्स्ट डिवीजन और UGC 7 point scale, good academic record, CGPA का इक्विवेलेंट होना चाहिए। इस तरह से आवेदन आमंत्रित हैं। अगला जो पद है उसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन साइंटिफिक ऑफिसर या टेक्निकल ऑफिसर दोनों पद के लिए जो है एज लिमिट है 35 साल। क्वालिफिकेशन में BE BTech या MSc संबंधित फील्ड में है या MCA है और जो ग्रेडिंग सिस्टम है 10 में से 6.5 होनी चाहिए, यानी फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए। कोई एम्प्लॉयर है यानी रिटायरमेंट है तो भी वो अप्लाई कर सकता है इस पद से रिलेटेड। 1 ईयर का प्रोबेशन पीरियड रखा जाएगा इस पद से रिलेटेड। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए ग्रुप ए का पद है, एज लिमिट है 35 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन में BE BTech civil engineering या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में है फर्स्ट डिवीजन तो अप्लाई कर सकते हैं और UGC 7 point scale है। यदि कोई रिटायरमेंट है तो भी अप्लाई कर सकता है। 75 सभी पद में 75% पद हैं जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट डेपुटेशन बेसिस पे हैं और 25% पद हैं जो प्रमोशन के आधार पर फिल किया जाएगा। मेडिकल ऑफिसर के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो एज लिमिट है 35 साल, MBBS degree qualification मांगा हुआ है और जो भी क्वालिफिकेशन है जो ऊपर का मेडिकल ऑफिसर का बताया हूँ वही क्वालिफिकेशन है। इस तरह से जो है एक्सपीरियंस में एक्सपीरियंस रेगुलर सर्विस एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित हैं। इसके अलावा साइंटिफिक ऑफिसर के लिए भी BTech MSc computer science है तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और या IT में है या कंप्यूटर साइंस या मैथमेटिक्स MCA है तो अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल ऑफिसर के लिए भी बीटेक मैकेनिकल इंजीनियरिंग या इंडस्ट्रियल या प्रोडक्शन इंजीनियरिंग या प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए भी बीटेक सिविल इंजीनियरिंग में है, CGPA UGC 7 point scale, good academic record है तो अप्लाई कर सकते हैं। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए भी BTech civil engineering first division है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, गुड एकेडमिक रिकॉर्ड होनी चाहिए। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए भी बीटेक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में है और गुड एकेडमिक रिकॉर्ड्स हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। Board administration structure of NIT system के लिए भी यहाँ पे असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए यहाँ पे Syllbus दिया है, क्या क्या पूछा जाएगा। तो ग्रुप सी में Syllbus दिया है तो Syllbus तो आप देख लें, तो वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो आपके लिए बेटर रहेगा। अब हम बात करें कि इस पद से रिलेटेड आपके पास जो वैकेंसी है कहाँ पे आया है, तो डॉक्टर भीमराव।